नमस्कार, teachers academy online coaching institute से मैं हूं अमरीश शुक्ल। मित्रों, ये बहुत ही संशय वाली स्थिति बनी हुई थी कि लॉकडाउन की वजह से जो भी रिज़ल्ट्स हैं वो पेंडिंग में रहेंगे, रिज़ल्ट्स नहीं मिल पाएंगे। तो ये बात आज स्पष्ट हो गई है कि अब लॉकडाउन की वजह से आप सबके परीक्षा परिणाम पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। उत्तर प्रदेश के जितने भी सरकारी कार्यालय हैं वो 21 तारीख से खुल जाएंगे। सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए इस पर कर्मचारी काम करेंगे। उतनी तीव्र गति से काम तो नहीं हो पाएगा, लेकिन काम शुरू हो जाएगा और पेंडिंग जितने भी वर्क्स हैं उन सबको क्लियर किया जाएगा। खुलेगा आयोग, तैयार होंगे लंबित परिणाम। लोक सेवा आयोग के सहायक अभियोजन अधिकारी एपीओ प्री 2018 सहित अन्य भर्तियों के परिणाम तैयार करने पर लंबित काम अब शुरू हो सकेगा। राज्य सरकार की गाइडलाइन का पालन करते हुए 20 अप्रैल से आयोग दफ्तर खोलने की तैयारी कर रही है। आयोग दफ्तर के मुख्य द्वार पर थर्मल स्कैनिंग की व्यवस्था की गई है। दफ्तर में प्रवेश करने और पूर्व निकलते वक्त अफसरों कर्मचारियों की थर्मल स्क्रीनिंग की जाएगी। गेट पर वॉश बेसिन लगाई गई है। अधिकारियों कर्मचारियों को यहाँ साबुन में हाथ धुलने के सैनिटाइज करना होगा। सभी अधिकारियों कर्मचारियों के लिए मास्क पहनना अनिवार्य होगा। प्रदेश सरकार को गाइडलाइन के मुताबिक तृतीय चतुर्थ श्रेणी के सिर्फ तैंतीस तैंतीस प्रतिशत कर्मचारियों को ही दफ्तर बुलाया जाएगा। अनुभाग अधिकारी से लेकर इसके ऊपर के संवर्ग सभी अधिकारी दफ्तर आएंगे। सचिव जगदीश ने बताया कि दफ्तर खुलने से लंबित काम निस्तारित किए जा सकेंगे, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से 25 मार्च से काम पूरी तरह से ठप है। इस वजह से आयोग को बीओ, कंप्यूटर सहायक, पीसीएस मेंस 2019, आरओ एआरओ प्री 2016 के साथ कई इंटरव्यू स्थगित करने पड़े हैं। दफ्तर खुलने के बाद एपीओ की प्री 2018 सहित अन्य भर्तियों का परिणाम तैयार करने का काम शुरू होगा। वहीं एलटी ग्रेड भर्ती के दो विषयों के लंबित परिणाम सहित कुछ अन्य सीधी भर्तियों पर भी काम शुरू हो सकेगा। पीसीएस 2018 मेंस परिणाम पर फिलहाल काम शुरू नहीं हो सका है, क्योंकि उसके लिए विशेषज्ञों को बुलाने की आवश्यकता है। तो अब भी आप स्थितियां देख सकते हैं और संभावित है कि अब पीसीएस प्री 2020 के लिए भी फॉर्म आए, लेकिन ये फॉर्म लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद ही आएगा, पहले नहीं आएगा। तो फॉर्म उसके बाद आएगा। परीक्षा जो पीसीएस की है अब वो टलकर लगभग सितंबर या अक्टूबर महीने तक जा सकती है। एलटी ग्रेड के दो जो विषय पेंडिंग में हैं उनका रिजल्ट आएगा। तो ये अच्छी बात है कि अब रिजल्ट वाली जो प्रक्रिया है, जो लंबित जो रिजल्ट हैं वो आ सकेंगे। मित्रों, आयोग खुलेगा तो बहुत सारी वैकेंसियां भी आएंगी, पूरी वैकेंसियां भी क्लियर भी करवाया जाएगा, इंटरव्यू भी होगा और इसी बीच जीआईसी के लेक्चरर के कुछ पदों पर भी फॉर्म आने वाले हैं। इसी तरीके से आप देख सकते हैं गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज का जो फॉर्म भरा गया था उसके भी परिणाम आने बाकी है, तो उसका भी परिणाम आ सकेगा। और जिन विषयों का रिजल्ट आ चुका है और जिनकी फाइल यहाँ ऊपर देख सकते हैं उस शिक्षा निदेशालय भी खोलेगा, तो जो शिक्षा निदेशालय फाइल भेजी जा चुकी है अर्थात नियुक्ति की प्रक्रिया भी आगे हो सकेगी। बहरहाल नियुक्ति की प्रक्रिया लॉकडाउन खत्म होने के बाद ही होगी, लेकिन उस पर जो भी कार्यालय के काम है वो सब निस्तारित कर दिए जाएंगे, जिससे लॉकडाउन ख़त्म होते ही नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो सके। तो ये महत्वपूर्ण सूचना है, आप लोगों के लिए अच्छी सूचना है और रिजल्ट सारे क्लियर हो जाएंगे और जैसे ही लॉकडाउन ख़त्म होगा आपकी नियुक्ति प्रक्रिया पर भी काम करना शुरू हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।